यह जो पीड़ा है कि सबका काम करने के बावजूद सब लोग उनके समर्थन में वो लोग खड़े नहीं हुए जिनका दसों काम उन्होंने किया होगा। तेजस्वी यादव कितना यादव जिता करके लाए ये बता दें। तेजस्वी यादव के यादव का मतलब है मीसा भारती, तेजस्वी यादव के यादव का मतलब है रोहिणी आचार्य, तेजस्वी यादव के यादव का मतलब है तेज प्रताप यादव, तेजस्वी यादव के यादव का मतलब है तेजस्वी यादव स्वयं, और तेजस्वी यादव के यादव का मतलब है राबड़ी देवी, और बच गए तो तेजस्वी यादव के यादव का मतलब है लालू प्रसाद यादव, जो अब एक मुखिया का भी चुनाव नहीं लड़ सकते हैं। वो बरबोले लोग हैं, बोलते ज़्यादा हैं, करते कम हैं, और उनको याद ठीक से कहिएगा करके रखने के लिए कि जब हम लोग मिलकर चुनाव जब जब बिहार में लड़े हैं वो जीरो पर बोल्ड हो गए हैं, उनकी स्थिति 25 में 10 वाली होगी, ये लिखकर वो रख लें। सैंतीस दलों का गठबंधन मिल करके सैंतीस हजार वोट नहीं ला पाया पूर्णिया के अंदर।
जदयू के नवनिर्वाचित सांसद देवेश चंद्र ठाकुर के बयान के बाद बिहार की सियासत में हलचल सी मच गई है। देखिए, एक तरफ राजद कह रही है कि देखिए जिस तरीका से वो बयान दे रहे हैं उनका यह अहंकार बोल रहा है, क्योंकि वो जो जीत गए। अब इसी बात करने के लिए हमारे साथ बिहार सरकार के पूर्व मंत्री और बीजेपी विधायक jivesh mishra जी, कैसे देख रहे हैं देवेश चंद्र ठाकुर ने जो बयान दिया उसको लेकर के? सबसे पहले
देखिए, मुझे देवेश चंद्र ठाकुर जी का पूरा बयान मैंने नहीं सुना है, लेकिन मुझे लगता है कि आरजेडी जो इस पर घमासान मचा रही है, पूरी बयान उनको पहले समझना चाहिए कि किस संदर्भ में उन्होंने क्या बात बोला है। जब तक पूरी बयान सामने नहीं आएगी तब तक इस पर कोई बयान देना उचित मुझे प्रतीत नहीं हो रहा है। लेकिन एक बात तो तय है कि काम करने वाले व्यक्ति माननीय देवेश चंद्र ठाकुर ऐसे व्यक्ति रहे हैं, हमारे पड़ोसी हैं, और जहाँ तक मैं उन्हें जानता हूँ वो हर प्रकार से लोगों की मदद करने का प्रयास हमेशा करते रहे हैं। सार्वजनिक जीवन का काम हो या निजी क्षेत्र का काम हो, हर जगह लोगों की बिना जाति पाति देखे हुए, बिना जाति धर्म देखे हुए उन्होंने सदैव लोगों की मदद किया है। और हम समझते हैं कि किसी संदर्भ में कोई तकलीफ़ हुआ होगा उसको लेकर उन्होंने कोई बयान दिया है, लेकिन जब तक पूरी बयान मेरे सामने नहीं आता है मैं उस पर कुछ भी खुलकर कहने से मैं आपसे क्षमा चाहूँगा कि उस पर कुछ
आ, आप आप नहीं सुने, हम बता दे रहे हैं। उन्होंने कहा है कि हम यादव और मुस्लिम के लिए काम किए, लेकिन वोट देने की बारी आए तो यादव और मुस्लिम ने काम नहीं किया, अब हम निजी काम नहीं करेंगे।
ये तो ये तो ये ये उनकी पीड़ा है कि वो, मैंने आपको पहले कहा ना कि वो सबका काम करने वाले व्यक्ति रहे हैं, उनके साथ बड़ी संख्या में हमेशा यादव और मुस्लिम भी रहे हैं और हर लोगों का काम वो करते रहे हैं, हमेशा करते रहे हैं। लेकिन जब आम आवाम वाला चुनाव वो लड़े, आम जन की भागीदारी वाला चुनाव लड़े, तो इस चुनाव में कहीं उनको पीड़ा हुई है, यह पीड़ा उन्होंने कहीं हो सकता है, यह जो पीड़ा है कि सबका काम करने के बावजूद सब लोग उनके समर्थन में वो लोग खड़े नहीं हुए जिनका दसों काम उन्होंने किया होगा, तो इस प्रकार की बातें कहीं ना कहीं आई होगी। लेकिन एक बार पूरी बात जब तक मैं नहीं समझूंगा तब तक इस पर कोई क्रिया दे, प्रतिक्रिया देना ठीक नहीं।
लेकिन राजद तो कह रही है कि आपको अब जो है रुपौली में विधानसभा में उपचुनाव होना है, पच्चीस में होना है, भारी नुकसान झेलना पड़ेगा आप लोगों को।
देखिए देखिए राजद को एक बात आप लिख कर रख लीजिए कि राजद को 25 के चुनाव में 25 सीट भी आने वाला नहीं है। पिछली बार 20 के चुनाव के रिजल्ट से जो उत्साहित हैं तो उनको ज़्यादा उत्साहित नहीं होना चाहिए। उसका कारण ये है कि 20 के चुनाव में हमारे गठबंधन के मजबूत साथी चिराग पासवान अलग होकर चिराग चुनाव लड़े थे। जब हम लोग साथ मिलकर चुनाव लड़े इस बार, तो इस बार भी वो ख्याली पुलाव पका रहे थे। चुनाव के पहले कह रहे थे कि 40 की 40 सीट जीतेंगे, हमारा समीकरण ऐसा है। और जब चुनाव हो गया तो उसके बाद उनका बयान आया, आप सुने होइएगा कि चुनाव के ठीक एक दिन पहले, गिनती के एक दिन पहले, चुनाव होने के बाद और गिनती के एक दिन पहले श्रीमान तेजस्वी यादव जी ने कहा कि 25 सीट हम जीत रहे हैं, हमारे पास अपना पूरा डेटा आ गया है और हमारी एजेंसी ने जो हमको सूचना दिया है, हम 25 सीट जीतेंगे जीतेंगे।
बिल्कुल।
और उनकी हालत क्या हुई, वो 4 सीट पर सिमट गए। तो इसलिए वो बरबोले लोग हैं, बोलते ज़्यादा हैं, करते कम हैं। और उनको याद ठीक से कहिएगा करके रखने के लिए कि जब हम लोग मिलकर चुनाव जब जब बिहार में लड़े हैं, वो जीरो पर बोल्ड हो गए हैं। उनकी स्थिति 25 में 10 वाली होगी, ये लिखकर वो रख लें। और जहाँ तक रुपौली चुनाव का सवाल है तो बहुत जल्द दो दो हाथ हो ही जाएंगे हम लोग रुपौली के चुनाव में। तो इतराना क्यों, इठलाना क्यों, आए चुनाव में मेहनत करें, रुपौली चलें, मेहनत करें। उन्हीं के कैंडिडेट को न कुल छब्बीस हज़ार वोट आया है, जिसके कैंडिडेट को लोकसभा के चुनाव में जमानत जब्त हो गया हो, उसी लोकसभा में रुपौली है ना, कि उससे अलग है।
उसी में।
आपको जानकारी हो कि उसी लोकसभा में रुपौली है और कुल बारह हज़ार वोट रुपौली में अभी लिए हैं।
बिल्कुल।
तो ये तो सेमीफाइनल हो गया रुपौली का कि जो बारह हज़ार, दस से बारह हज़ार वोट लाने वाली पार्टी अगर ताल ठोक रही है रुपौली रुपौली बोल करके, तो रुपौली में दो दो हाथ हो जाएंगे आने वाले दस पंद्रह दिनों में, पता चल जाएगा वो कहाँ खड़े हैं, हम लोग कहाँ खड़े हैं।
बिल्कुल। लेकिन एक चीज़ और कह रहे हैं कि आप लोग हैं कितना जो इतना इतरा रहे हैं, या
किसको कह रहे कितना है। अभी मैं उन बातों में नहीं, ये जातिवादी बात, वो तो उनका दूसरा काम क्या है, आज तक कास्ट पॉलिटिक्स छोड़ करके विकास का पॉलिटिक्स कभी वो किए क्या?
ब्राह्मण को।
पूरे चुनाव में झूठ का ढिढोरा पीटे जो माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने नौकरी दिया लोगों को, एनडीए सरकार के समय में जो नौकरी चिन्हित किया गया, उस नौकरी को ढिढोरा पीट रहे थे कि हमने नौकरी दे दिया, मार्केटिंग किया उसका उन्होंने, नौकरी चार भी दिया हो तो बता दीजिए। आप टीचर्स उनके, उनका विभाग था भी नहीं और उनके मंत्री ने साइन भी नहीं किया था नोटिफिकेशन पर, मुख्यमंत्री जी ने किया था। उनके पास जो स्वास्थ्य विभाग था, उनके पास जो ग्रामीण कार्य विभाग था, उनके पास जो अन्य विभाग था, टूरिज्म था, उसमें उन्होंने कितना वैकेंसी लाया, कितना नौकरी दिया? जीरो। एक न वैकेंसी लाया, एक न नौकरी दिया। तो किस पर दंभ कर रहे हैं? ये सब असत्य बोलने वाले लोग हैं, असत्य बोलकर राजनीति करने वाले लोग हैं। इनको ज़्यादा अपने कैमरे पर महत्व देने की ज़रूरत नहीं है। अगर दीजिएगा तो कल आप भी फंसिएगा। ये अब बताइए ना मुझे, आपको आश्चर्य नहीं लग रहा है कि इनके कैंडिडेट का पूर्णिया में जमानत जब्त हो गया और उसी पूर्णिया का एक, जबकि ये मंच से जाकर बोल कर आए थे कि पप्पू यादव को हरा दीजिए, और आप समझ लीजिए कि इनके कैंडिडेट का जमानत जब्त हो जाना, इनको तो इस्तीफा दे देना चाहिए अपने पद से। श्रीमान तेजस्वी यादव जी को अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए कि इनके नेतृत्व में इस बिहार के अंदर एक लोकसभा ऐसा भी है कि आठ माने इकतीस बत्तीस सैंतीस सैंतीस दलों का गठबंधन मिल करके सैंतीस हजार वोट नहीं ला पाया पूर्णिया के अंदर और जमानत जब्त हो गई। तो पहले इन्हों तो इनको तो शर्म आनी चाहिए अपने गठबंधन पर और अपने कैंडिडेट पर, इनको इस्तीफा देना चाहिए, फिर रुपौली का चुनाव लड़ ले, दो दो हाथ कर ले, दिक्कत क्या है?
एक आखिरी सवाल लेंगे, यादव और मुस्लिम जो है एनडीए को वोट करते हैं या नहीं?
देखिए, यादव मुस्लिम की बात नहीं है, जहाँ तक मुस्लिम का सवाल है, और यादव तो हमारे यहाँ डॉक्टर अशोक यादव जी चुनाव जीते हैं, हम लोगों के यहाँ यादवों ने तो वोट किया है डॉक्टर अशोक यादव को। मैं चुनाव में मुख्य रूप से वहाँ लगा हुआ था, तो यादव तो चुनाव वोट करते भी रहे, आगे भी करेंगे, उनकी आंखें खुली रह जाएगी। उन्होंने देखा ना कि हम लोगों ने बड़े पैमाने पर यादवों को चुनाव लड़ाया, विधानसभा में भी लोकसभा में भी, हम बराबर की हिस्सेदारी उनको दे रहे हैं, तो वो क्यों वोट हमको नहीं करेंगे? इस बार भी तीन तीन सांसद हम लोगों ने लड़ाया यादव, और दो जीत कर सदन में गए। तो ये तो दिख रहा है ना, हिस्सेदारी भी दिख रही है, साझेदारी भी दिख रही है। विधानसभा में भी हम लोगों ने बड़े पैमाने पर चुनाव लड़ाया। तेजस्वी यादव कितना यादव जीता करके लाए ये बता दें। तेजस्वी यादव के यादव का मतलब है मीसा भारती, तेजस्वी यादव के यादव का मतलब है रोहिणी आचार्य, तेजस्वी यादव के यादव का मतलब है तेज प्रताप यादव, तेजस्वी यादव के यादव का मतलब है तेजस्वी यादव स्वयं, और तेजस्वी यादव के यादव का मतलब है राबड़ी देवी, और बच गए तो तेजस्वी यादव के यादव का मतलब है लालू प्रसाद यादव, जो अब एक मुखिया का भी चुनाव नहीं लड़ सकते हैं। इसके बाहर कौन सा यादव मुझे बता दीजिए। इसके बाहर जो यादव हैं उसको तो भारतीय जनता पार्टी महत्व देती है। यादव का जो वर्ग है उसको तो भारतीय जनता पार्टी आम आवाम समझ करके टिकट भी देती है और चुनाव भी लड़ाती है, चुनाव जिताती भी है। तो ये यादव का जो अंतर है, तेजस्वी यादव परिवारवादी यादव वाले लोग हैं, हम लोग जो है वो समाजवादी यादव वाले लोग हैं, राष्ट्रवादी यादव वाले लोग हैं। तो हमारे में और तेजस्वी यादव के यादवों में यही फ़र्क है। जो राष्ट्रवादी यादव है वो हमें वोट करते हैं, जो राष्ट्रवादी मुस्लिम है वो हमें वोट करते हैं। इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकते हम लोग।
बिल्कुल, तो आप सुन रहे थे क्या कुछ कह रहे थे बिहार सरकार के पूर्व मंत्री या बीजेपी विधायक jivesh mishra. तमाम सवालों का जवाब दिया है। बहुत बहुत धन्यवाद। कमलेश कुमार, Live Bihar, पटना।